चुनावा योग ने ये तैय कर लिया है कि इस सार के बिहार चुनाव 29 नवेंबर के पहले होगे। अब सवाल उठता है 29 नवेंबर ही क्यों। तो मैं आपको बता दू कि फिलाल सत्ता में बैठी सरकार का कारेकार 29 नवेंबर को समाप्त हो जाएगा। नमशकार मैं हूँ सौमय राठी और आप देख रहे हैं जंता जंती हम सब 2020 के चुनाव की फीर बदल में व्यस्त हो जाएगे। उसके पहले मैं आज आपको 2015 के विधान सबाद चुनाव का एक दौरा कराती है। अब आप ये सोच रहे होंगे कि 2015 के विधान सबाद चुनाव के बारे में जानने की क्या जरूरत है। तो इसका जवाब ये पूरी वीडियो खुद ही है। अगर मैं ये कहूं कि बिहार की राजनीती किसी साथ बहु सीरेल से कम नहीं है तो वो गलत नहीं होगा। अब आप खुद मुझे बताइए, पांच साल पहले जिस आरजेडी और जेडी उन्हें गटबंदन की सरकार बनाई थी, वो अज एक दूसरे की बुराईयां करते ठक नहीं रहे हैं। और वो भाजपार जिसने मन भर कर उस गटबंदन को अपशक्त कहे थे, वो अज जेडी उन्हें की पक्की साथ ही बनी दिखाई दे रही है। लूटी और कौन कि स्टीट पर चुनाव लड़ा। शुरुवात करते हैं 2014 के लोग सभा चुनाव से, जब भाजपा निनरींद्र मोदी को अपना प्राइम मिनिस्टर कांडिएट घुशित किया था। उस वक्त जेडी उन्डिय का हिस्सा थी, मगर मोदी के नाम से नितीश रहमत नहीं थे। और इसलिए उन्होंने अपनी पाटी को NDA से आलग कर लिया, ये कहकर कि वो चुनाव अपने दम पर लड़ेंगे और अपने दम पर ही जीतेंगे। मगर इस वक्त देश में मोदी लहर इतनी फैली हुई थी, कि जेडी उ के हिस्से में बस दो सीटे आये। और इस हार की नैटिक दिमेदारी लेते हुए, नितीश कुमार ने सीन की कुर्सी छोड़ दी और जीतनर मांची को सत्ता पर बिठा दिया। बहुत बाबु भाईया करके नितीश को करवरी 2015 में वापिस सत्ता में लाया गया। जीतनर मांची और जेडियों के बीच की कहानी में बहुत निराली है। इसके बारे में हम थोड़ी देरे में बात करें। फिलहाल बात करते हैं 2015 के विधान सबाब चुनाव के पहले बिहार के मौहल की। 2014 में मिली करार इहार के बाद, जेडियों को बिहार में अपनी राजनीती बचानी थी, और उसी चुनाव में एक और पार्टी ऐसी भी थी, जिसकी पॉलिटिक्स बिहार में निपट्टी हुई दिखाई दे रही थी, और वो पार्टी थी RJD. जेडियों को RJD का वोट बांक चाहिए था और RJD को नितीश कुमार का टाग, दोनों पार्टियों ने मिलकर महागडवंदन बनाया और भर भर के दुश प्रचार किया, मोदी जी और भाजपा के बारे में इतनी बुराईयां की, कि अगर एक-एक को हम लिस्ट करें, तो पूर वोटों की संख्या सी जीता, RJD ने जहां 80 सीटे जीती, JDU ने 71 सीटे हासिल की, कॉंग्रेस के हिस्से में 27 सीटे आई और भाजपा ने 53 सीटे हासिल की, इस जीत के बाद नितीश ने फिर से CM पत की शपत ग्रहन की, दो साल तक तो महागडवंदन में प्रेम रहा, लेकिन सी 22 जुलाई 2017 को भाजपा के साथ मिलकर उन्होंने फिर से सरकार बना लिए, और सुशील कुमार मोदी ने डेप्यूटी CM के रूप में शपत लिए, बच्चे गली क्रिकेट में जैसे टीम बदलते हैं, उससे भी जल्दी हमारे यां सहीयोगी पार्टियां बदल जाती हैं, इन सब में जितनी हटपटी बाते थी, उनमें सबसे विचित रहे था, कि नितीज जी ने एक बक्त पर ये भी कहा था, कि वो मर जाएंगे पर भाजपा का साथ नहीं देंगे, और आज स्थेती क्या है, मैं और आप बक्तू भी जानते हैं, बस इसके बात क्या था, जनता ज जंक्षिन जितने पेचीदा तरीकी सिक नहीं करती, उससे कई ज्यादा पेचीदा तरीके से, आज जेडी और जेडी यू एक दूसरे के लिए कटाक्ष करने लगे, बात इस हद तक बढ़ चुकी थी, कि लालु यादव ने ये तक कह दिया, कि नितीज जिस साम प्रतायक् आज वो उसी की गोद में जाकर बैड़ गए हैं, चलिए अब बात करते हैं आज की राजनीती के उस पहली की, जो आजकल काफी चर्चित हैं, जी हाँ, ये वही है जिनके बारे में हमने आपको कुछ वक्त पहले बस इक झ्छलक दी थी, जीतन राम मान जी, नितीश अपी स अपना नेता बना दिया, अब रन्मीती तो ये थी कि कुर्सी पर भले ही मान जी बैठे, राज तो नितीश ही करेंगे, मगर सत्ता का स्वार जब एक बार मान जी को लगा, वो सारी रन्मीती भूल कर अपनी ही राजनीती करने लगे, फिर क्या होना था, मान जी जी को सत्ता के साथ साथ J.W. से भी निकाल दिया गया, इसके बाद मान जी ने अपने आपको important नेता बनाने की बहुत कोशिशे की, उन्होंने अपनी पार्टी हिंदुस्तानी आवाम मोर्चा बनाई और NDA में शामिल हो गया, लेकिन नितीश के NDA में शामिल होते ही मान जी ने NDA का आती है, हमारी मती मारी को थी, ये सुनकर तो आपको ये लग रहा होगा कि ये नितीश और मान जी के रिष्टे का आंत था, आप चली सब को यही लगा था, मगर ऐसा हुआ नहीं, महागट बंधन में जलीन होने के बाद, वो वहां से भी अलग हो गए, और इस बार की हकीकत तो आपके और मेरे सामने हैं, 3 सितंबर 2020 को मान जी फिर से NDA में शामिल हो गए, सुनकर आपको भी चकर आ गए न, अब बिहार की राजनीती जलेवी सी सीधी है, तो आप और में क्या कर सकते हैं, अब ये सुने, जेडियों के स्पोक्सपर्सन नीरच कुमार ने RGT पर आर आधिकरन का बोल बाला हो गया है, RGT के विधायप राजबलव यादव, एक नाबालिक लड़की के साथ दुश कर्म के आरोप में जेल में बंद है, तो तेजस्वी यादव के पिये, मनी यादव पर अनैतिक देह व्यापार में शामल होने का आरोप है, बोजपुर जिले और पाप अलग होने के बाद शुरू हुए थे, या फिस सत्ता के लालश ने जेडियों की आँखों पर पट्टी बांदी, और ये मांधारी के राजनीती की बात करने वाले निपीज जी के प्रिंसिपल्स तब कहा गए थे, जब अनन्द सिंग को उन्होंने अपनी पाप अगर आप हमें फेस्बुक पर देख रहे हैं, तो जनता जंक्शन की पेच को लाइक करें, अगर आप हमें यूट्यूब पर देख रहे हैं, तो पेच को सब्सक्राइब जरूर करें, आप हमसे इंस्टाग्राम और ट्विटर पर भी जुड सकते हैं, अगर ये टूर खी हो माइएक को लुट रहे हैं, ग már κι खब धोगह, झार में में इंस स्ब्सक्की प्रूरे मोग जानाओ हम का हमें सब्सकolic को स乾ब से पर खेख常 को बสे बूंजडर को जारूर क्या आप हमें, भ нुआ आवा हमें वेफला के टो बाल को बाल करेंस्माट, जो जार को ख